नमस्कार दोस्तों मैं अजय चत्रवेदी वन्सिका online classes में आपका फिर से स्वागत है, मैंने पिछले पार्ट में बात कि थी कि बिंदु भुज और कोट से उसका construction होता है, X पे चली गई दूरी को हम plus में count करते हैं और Y पे चली गई दूरी को हम minus में count करते हैं, तो चार ग्वजन फोगा है, तो इस तरह से एक्जामे आसकता है कि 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 स्थित है, तो हमें चारो क्वजन के mark जानने होंगे, तो पहला चत्रव है उसके जो चिन है, वो plus, प्लस है, इसका मतलब उसके अंदर जो भी बिंदू इस्थित है उसका जो पहला जो प्वज है, जो यह ऐसे चली गई दूरी है, तो knob इसे चय्प प्रम्थ में जो क्षक्रण कर दगता ऊथरा थरा मिनसेे, फिर ए कि साइन हो जो मयर्च से सागए. तो पहले हैं दूसरौ हो मिनस, मार्च क्भला क्भायल ननीक अधरा क्भायल मिनस में दूसरी हो। क्योंकि पहले f अक्ष वाली चली दूरी वह भी मैनस में और फिर y f चली जो दूरी है जो कोटी है वह भी मैनस में होगी तो question अगर पूछे कि minus 7 कामा minus 5 किस quadrant में है तो third quadrant में है फिर आते हैं चौथी चत्व थांस में तो इसमें जो भी बिंदू इस्तित होगा उसका मार प्लस कामा माइनस होगा तो एक question यह बंता है कि यह बिंदू किस चत्व थांस में है कुश्चन ऐसे भी आसकता है कि 0 कामा 2 किस अक्ष पर है तो 0 जो है वो मूल बिल्दू से तहीं भी नहीं चला और 0 और 2 दोनों प्लस के है ठीक है तो 0 और 2 जो है वो आपका कोट ही है वो yx में चली गई दूरी है क्योंकि 2 प्लस का है तो वो उपर चलेगा क्योंकि yx पूरा बंचेकर नीचे का मैंनस में होगा तो 0 तो कामा 2 जो है वो yx पे चली गई दूरी ऊपर पहे तो 0 तो 0 चला ही नहीं तो 0 कामा 2 आपका yx पर स्कित है इसी तरह पूछाजा सकता है कि तो अब आते हैं, हम आवे बढ़ते हैं, जैसे कि दो बिंदू अगर दिये हुए हैं, तो मालीजे, एक बिंदू है आपका 1st quadrant में, और 1 बिंदू है 2nd quadrant में, उसके 20 की दूरी पूछा है, मतलब अगर 2 बिंदू से 1 रेखा फंट खीचा जाएगा, या रेखा फंट खीचा ज फिर आप दोनों की 20 की distance निकाल लिए हैं, फार्मला लगा सकते हैं, D is equal to under root x1 minus x2 का whole square plus y1 minus y2 का whole square, इन दोनों को एक बर के बर्मूल निकाल लिए, दोनों की 20 की दूरी आजाएगी, तो यह चाहे जिस बी चतुक्थांस में इस्थ हो, यही फार्मला लगेगा, D बराबर under x1 minus x2 का whole square plus y1 minus y2 का whole square, तो इस फार्मले से आप दो लिए की 20 की दूरी निकाल सकते हैं, आप इसको ट्राई करें, इस पे बहुत से कोशिन मन सकते हैं, इस बीन्दू की 20 की दूरी क्या है, फिर इसके आगे हम अगले part में बात करेंगे दोस्तों, बहुत बहुत धनवार अ